Guys, what's up? I hope you are doing fine. This is me, Mir Waheed, and today I will teach you about some important uh, facts related to India. उसमें से आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस बन जाएंगे, uh, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम that, uh, जो जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो हम रिवर सिस्टम हम स्टार्ट करेंगे, क्योंकि क्योंकि फैक्ट्स में इसलिए आज मुझे रिवर सिस्टम एक्चुअली लाना था, लेकिन उससे पहले उसी पोर्शन में से कुछ ये बच रहा है, फैक्चुअल पॉइंट्स कुछ हैं, सिक्सटी सेवेंटी फैक्ट्स हैं, तो वो सिक्सटी सेवेंटी फैक्ट्स आपको पता होना चाहिए, क्योंकि एसएसबी क्या करता है, एसएसबी डायरेक्ट फैक्ट से क्वेश्चंस पूछ लेता है। That's why I have made this lecture for you, right. So I am presenting this lecture through TRIPLE S, one of the best platform for free education, having more than one lakh twenty five thousand subscribers. ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, राइट। चलो आज I hope आज दूसरा ये है रमज़ान है, I hope आप लोगों ने सबने रोज़ा रखा होगा, ठीक है। तो साथ साथ पढ़ाई भी करते होंगे, कम थोड़ा थोड़ा दिन में पढ़ाई करो, लेकिन ज़्यादा पढ़ाई आप करोगे रात में आप, ठीक है। कोशिश करो कि रात में, शाम को एक काम, एक बात, एक चीज़ बताता हूँ मैं आपको, करना क्या है एक्चुअली। देखो करना क्या आपको, जो भी रोज़ा रखता है ना, शाम के टाइम में बहुत कम खाया करो, मतलब बहुत कम, जब शाम की अजान होती है ना फिर कम खाया करो, थोड़ा सा पानी पी लिया, थोड़ा सा कुछ क्या बोलते हैं खजूर खा लिया, ठीक है, फिर एक फिर थोड़ा थोड़ा हल्का सा खा लिया आधे घंटे तक, ठीक है। फिर जब आप तरावी नमाज पढ़ते हो उसके बाद जो आपको खाना है वो खा लो, अदरवाइज अगर आप एक ही साथ खाओगे ना उससे क्या मसला हो जाएगा, आप हैवी हो जाते हो, वो डायरेक्ट आपको आपके स्टमक पे ये करता है, प्रॉब्लम करता है, फिर आप पढ़ ही नहीं पाते हो। तो आपको क्या करना, पहले हल्का खा लो एक दो आवर तक, जब तक आपका बॉडी जो है वो स्टमक आपका ठीक हो जाए, तो उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद आप खा लो जो रात में खाना, और उस यहाँ से पढ़ भी सकते हो आप रात को। मैं यही बोलूँगा अगर आप रात को ही पढ़ सकते हो अच्छे से, शाम को आ, ये आ, दस बजे से लेकर रात को सुबह पाँच छः बजे तक कंटिन्यूसली, फिर सो जाओ दिन में, क्योंकि एक तो आपका दिन भी निकल जाएगा उससे, दूसरा ये कि आप रात में पढ़ भी सकते हो। ये आपकी मजबूरी है, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि नहीं दिन में सो जाओ, क्योंकि फिर मैं दिन दिन में तो आपको सोना ही पड़ेगा। कोई समझ आ रही है? मैं सजेस्ट करो अगर किसी का बैठेगा ये सिस्टम फिट तो पढ़ो, क्योंकि टाइम बहुत कम है, यही तो एक महीना है एग्जाम के लिए, और इसी महीने में रमज़ान भी आ रहा है, यहाँ से आप रमज़ान भी छोड़ नहीं सकते हो, तो इसीलिए रोज़ा रखो, लेकिन काम ये करो, खाओ हल्का सा थोड़ा सा थोड़ा सा शाम को, फिर दस बजे के बाद आपको जो खाना है, जो मन में खाना खा लो, वो हैवी जितना भी खाना आपको खा सकते हो। रात में आपको एक ऑक्सीजन लेवल भी देख ज़्यादा देखने को मिलेगा, वाटर जब पियोगे तो आ, क्या बोलते उसका हाइड्रेशन ज़्यादा देखने को मिलेगा, बॉडी हाइड्रेटेड रहेगी, तो उससे भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें याद रहेगी, क्योंकि जब तक आप पानी नहीं पियोगे चीज़ें याद नहीं रहती, तब तक आप बहुत ज़्यादा दिमाग भी क्या हो जाता है, ड्राई हो जाता है, दिमाग को भी थोड़ा सा एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, ग्लूकोज की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये चीज़ आप कर सकते हो। I am following this from last ten days, मैं दस दिनों से पंद्रह दिनों से यही फॉलो कर रहा हूँ, ठीक है। मैं पहले मैंने दस दिन पहले पंद्रह दिन पहले ही स्टार्ट किया था ये पैटर्न, ठीक है। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं।
परसों वाला लेक्चर जो था मैंने वो कंप्लीट किया था आपकी फिजियोग्राफी, उसमें से थोड़ा सा जो बच रहा है, जो एग्जाम है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो क्या है, वो है यहाँ पर थार डेजर्ट। जो आपका मैंने बोला था वेस्टर्न डेजर्ट्स की बात की थी मैंने, उसमें से मैं आपको मैप्स के थ्रू दिखाऊंगा थार डेजर्ट। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इंदिरा गांधी किनाल के हम बात करेंगे, ये कौन सी किनाल है इसके बारे में हमें जानना है यहाँ पर। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे, पहले मैं मैप भी आप दिखाऊंगा, ये आप मैप देख सकते हो, ठीक है। ये राजस्थान की बात कर रहा है, राजस्थान, ये राजस्थान है, ठीक है। अब देखो मैंने क्या बोला था, मैंने बोला था अरावली जो है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, गुजरात से। देखो ये राजस्थान के थ्रू भी पास हो जाता आगे आगे, ठीक है। आप देख सकते हो इसके इंपॉर्टेंट सिटीज आप देख सकते हैं। राजस्थान देखो यहाँ पर इसके एक साइड से पाकिस्तान है, एक केनाल आ रही है जिसको बोलते हैं इंदिरा गांधी केनाल। क्वेश्चन आएगा कि इंदिरा गांधी केनाल कहाँ से पास होती है, आपको बोला इंदिरा गांधी केनाल राजस्थान से पास हो रही है। और ये कौन सी केनाल है, इसको बोला जाता है, इसको दूसरा नाम बोला जाता है रा, राजस्थान केनाल भी इसको नाम दिया जाता है। ये आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कौन सी केनाल पास होती है, ठीक है। ये कहाँ से पानी लेकर आता है, आपको बोलना है ये रिवर लूनी से, ठीक है, लूनी रिवर से पानी लेकर आता है और कहाँ लेकर जाता है कि इंदिरा गांधी केनाल के थ्रू फिर इसको यूज किया जाता है इस पानी को, ठीक है। अरे बात समझ। तो यहाँ पर ये हम सीखेंगे, या, याद रखना थार डेजर्ट जो है ये इंडिया में है, सहारा डेजर्ट में आपको वर्ल्ड लेवल पे पढ़ाऊंगा जब हम पढ़ेंगे। फिलहाल आप थार डेजर्ट रखो, Thar desert also called great Indian desert. The Thar desert is mainly mainly in Rajasthan between Aravallis in the east and Indus plain in the west. West में इंडस प्लेन है और ईस्ट में क्या अरावली, अरावली ईस्ट में, वेस्ट में वेस्ट में क्या है, ईस्ट में अरावली है, वेस्ट में इंडस है, और इसके बीच में क्या आता है इंदिरा इंदिरा गांधी केनाल जो है देखने को, थार डेजर्ट जो है इस रीजन में देखने को मिल रहा है। अरे बात समझ, where this arid region merges with the Sindh desert of Pakistan, ये पाकिस्तान के डेजर्ट के साथ मिल जाता है। यहाँ पर आप मैप पे देख सकते हो ये पाकिस्तान के साथ बॉर्डर बनाता है और इसका आधा पार्ट जो है किसका, राजस्थान का आधा पार्ट जो है मतलब डेजर्ट एरिया जो है ये आधा पाकिस्तान के पास भी है। अरे बात समझ, ये मर्ज हो जाता है पाकिस्तान के डेजर्ट के साथ। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। It is fairly flat low lying region and lies in the north west Rajasthan. ये आप देख सकते हो, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। इस पोर्शन में नॉर्थ वेस्ट रीजन में जो डेजर्ट्स हैं देखने को मिल रहा है। It is a sand sandy waste interrupted by sandy ridges and shifting sand dunes. These are mainly salt lakes. There are many salt. याद रखना जो वेस्टर्न डेजर्ट्स है आपके वहां पर बहुत सारे राजस्थान में बहुत सारे आपको क्या देखने को मिल रहे हैं, साल्ट लेक्स देखने को मिल रहा है। इंपॉर्टेंट साल्ट लेक अगर आपने नाम सुना होगा <clears throat> सांबर लेक, याद रखना पूछा जाएगा सांबर लेक कहां पर है, आपको बोलना है राजस्थान में सांबर लेक। ये largest inland salt lake in India. ये, ये एक फैक्ट है कि इनलैंड साल्ट वाटर लेक कौन सा है इंडिया में, आपको बोलना इनलैंड साल्ट वाटर लेक सबसे लार्जेस्ट जो है that is the Sambhar lake. Did you understand? Next जो है the Luni is the only large Large river in this region but carries little water. इस रीजन में, किसमें, राजस्थान में सिर्फ एक ही रिवर पास होता है, उसको बोलते हैं लूनी रिवर। क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि लूनी रिवर किस स्टेट के थ्रू पास होता है, आपको बोल रहे हैं लूनी रिवर जो है वो स्टेट राजस्थान के थ्रू पास होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लूनी रिवर जो है राजस्थान स्टेट के थ्रू पास होता है, ठीक है। इसमें अरावली रेंज को भी देखने, फिजिकल फीचर अरावली रेंज देखने को मिलेगा, रिवर सिस्टम आपको लूनी रिवर देखने को मिलेगा, डेजर्ट आपको इंदिरा गांधी डेजर्ट देखने को मिलेगा, सॉरी कैनाल आपको इंदिरा गांधी कैनाल है, ये आर्टिफिशियल कैनाल है, याद रखना ये आर्टिफिशियल कैनाल बनाई गई है, ठीक है, वाटर के पर्पज के लिए, ठीक है। ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट आपको इसमें याद रखना है कि इसका एक, एक कुछ लोकेशन है जिसको याद रखना आपको, ठीक है। जैसलमेर आपको याद रखना है, ठीक है, और पोखरण भी अगर याद रखोगे ये भी याद रखो, जोधपुर भी याद रखो। पिंक सिटी किसको बोला जाता है, जरा बोलो, जयपुर को शायद पिंक सिटी बोला जाता है, जोधपुर भी आपको याद रखना है, ठीक है, अजमेर ये भी आप याद रखो, इंपॉर्टेंट लोकेशन को याद रखो, आपको याद रखना है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। इसका मतलब कौन सा इंपॉर्टेंट लेक है यहाँ पर आपको बोलना है सांभर लेक जो है large. Luni river is the only river, large river in this region but carries little water. Rainfall इस रीजन में 25 सेंटीमीटर से लेस होता है, ठीक है। रेनफॉल का अगर पूछा जाएगा, क्योंकि आपको क्लाइमेट पढ़ना है, वहां पर हमें रेनफॉल भी पढ़ना है, और रेनफॉल कितना देखने को मिल रहा है इस रीजन में आपको बोला लेस देन 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर से भी कम देखने को मिल रहा है। ये एनुअल होता है, एनुअल रेनफॉल का ये बोल रहा है। यहां तक मैंने आपको वेस्टर्न डेजर्ट्स के बारे में बताया, ये इसमें इंपॉर्टेंट था जो आपको पॉइंट का याद रखना है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है जो आपको याद रखना है, ठीक है। अब हम जो फैक्ट्स में बताऊंगा ये सभी फैक्ट जो है ये पॉलिटिकल डिविजन्स ऑफ इंडिया के फैक्ट्स है, जहां से आपके क्वेश्चंस बनेंगे। इससे ज्यादा आपको पॉलिटिकल डिविजन्स ऑफ इंडिया नहीं पढ़ना है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, आपको इससे ज्यादा पॉलिटिकल डिविजन्स ऑफ इंडिया को नहीं पढ़ना है। ये मोर देन सफिशिएंट है for political divisions of India. आ रही बात समझ? और एक सेकंड रुको, होल्ड। हाँ, तो जो मैं पढ़ाऊंगा अब ये पॉलिटिकल डिविजन्स का ही पार्ट है, तो इसमें आपको यही पढ़ना है जो मैं पढ़ाऊंगा। नंबर यहाँ पर फर्स्ट हो, India geographical expanse. India is the country's massive, India is a country of massive geographical area, ये पढ़ने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर इतना आपको याद है कि इंडिया को कवर किसने किया है, the lofty Himalayan Himalayas in the north, आपको पता है नॉर्थ साइड से हिमालयाज हैं, Arabian Sea in the west, west के साइड में अरेबियन सी है, बे ऑफ बंगाल ईस्ट में, ईस्ट में बे ऑफ बंगाल है, और Indian Ocean in the south, Indian Ocean south में क्या है, इंडियन ओशन में। ये क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा कि इंडिया को किस साइड को, ईस्ट साइड से कौन है, वेस्ट साइड से कौन है, नॉर्थ साइड से कौन है और साउथ साइड से कौन है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ यहाँ पर, मैं अगर इंडिया दिखाऊंगा आपको, एक सेकंड रुको, मैंने आपको इंडिया दिखाया, ऐसे पूछा जाता है क्वेश्चन, क्वेश्चन आपको ऐसे पूछा जाएगा इंडिया के नॉर्थ में क्या है, आपको बोलना है इंडिया के नॉर्थ में जो है दैट इंडिया के नॉर्थ में क्या आपको बोलना है, that is the Himalaya mountains, lofty Himalayan mountains. East side में क्या है आपको बोलना है, ईस्ट साइड जो यहाँ पर आप देख सकते हो बे ऑफ बंगाल, ठीक है। वेस्ट साइड जो देखोगे अरेबियन सी, और साउथ में जाओगे तो ये इंडियन ओशन यहाँ पर जो है पूरा नीचे इंडियन ओशन देखने को मिलेगा। ये एक फैक्ट था, स्टेटमेंट में पूछा जा सकता है। India has an area of about, India का एरिया कितना आपको याद रखना, three three two eight million square kilometre, याद रखना three two eight million square kilometre इसका एरिया है। पूछ नहीं पूछा जाएगा लेकिन फिर भी याद रखो। The north south extent of Kashmir to Kanyakumari, याद रखो कश्मीर टू कन्याकुमारी की तरफ आएगा थ्री टू जीरो जीरो किलोमीटर्स है। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक कितना है, ये कश्मीर है, ये कश सॉरी एक सेकेंड, ये कश्मीर है और ये कन्याकुमारी। कश्मीर से कन्याकुमारी तक कितना एक्सटेंट है आपको बोलना है थ्री टू जीरो जीरो किलोमीटर्स है। हो गया ये वाला पार्ट। लेकिन फिर ईस्ट में क्या है आपको बोलना है, ईस्ट में क्या है, सॉरी हाँ ईस्ट, ईस्ट में, ईस्ट में क्या है अरुणाचल प्रदेश है, ईस्ट में अरुणाचल प्रदेश है। वेस्ट में क्या है, वेस्ट में राजस्थान है। अब ये एक्सटेंट कितना है, कौन सा, ईस्ट टू वेस्ट का एक्सटेंट कितना है या वेस्ट टू ईस्ट का एक्सटेंट कितना है। नॉर्थ टू साउथ मैंने आपको बोला थर्टी टू हंड्रेड किलोमीटर है, लेकिन ईस्ट टू वेस्ट कितना है, ईस्ट टू वेस्ट जो है that is twenty nine hundred kilometre. Question पूछा गया है एग्जाम में, एसएससी सीजीएल में और सीडीएस में, दोनों क्वेश्चन, दोनों एग्जाम से पूछा गया ये क्वेश्चन। क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन क्या था, इन्होंने बोला कि, इन्होंने बोला ये तो आपको पहले आपको इतना याद रखना है, जो ये वाला एक्सटेंट जो है नॉर्थ से साउथ तक आपको बोलना है थ्री टू जीरो जीरो है, ये हो गया एक। उसके बाद बोला जाएगा ईस्ट से वेस्ट की तरफ कितना है या वेस्ट टू ईस्ट कितना है, आपको बोलना है ये ट्वेंटी नाइन हंड्रेड किलोमीटर है। क्वेश्चन पूछा जाता है क्या इंडिया का कौन सा एक्सटेंट ज्यादा है, क्या वो लैटिट्यूडल एक्सटेंट ज्यादा है, क्या लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट ज्यादा है। आपको बोलना है वो एक्सटेंट जो ज्यादा है वो लैटिट्यूडल एक्सटेंट ज्यादा है, क्योंकि ये यहाँ से स्टार्ट, क्या है, हाँ लैटिट्यूडल, क्योंकि यहाँ से कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक ज्यादा है, तो ये सभी लैटिट्यूड्स है ना, तो that mean latitudinal extent India का ज्यादा है, नो कि लॉन्गिट्यूडनल। फिर से मैं रिपीट कर, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये वाला पोर्शन इंडिया का कितना है, आपको बोलना ये पोर्शन जो है ये ट्वेंटी नाइन हंड्रेड है। कहां से कहां तक, ये गुजरात से लेकर यहां तक क्या है अरुणाचल प्रदेश होता है। ईस्ट में इंडियन स्टेट ईस्ट का जो है वो अरुणाचल प्रदेश टच होता है, और वेस्ट का जो है, सॉरी वेस्ट साइड इंडिया का स्टेट कौन सा, दैट इज द गुजरात. ये पॉइंट समझ आया होगा। अब ये तो हो गया, ये इसको, इसको बोला जाता है, इसको बोला जाता है, ये हो गया लॉन्ग, ये, ये जो है यहां से यहां तक जाना, ठीक है, इसको बोला जाता है ये ट्वेंटी नाइन हंड्रेड किलोमीटर्स है। लेकिन अब मैं कश्मीर यहाँ पर है, कन्याकुमारी यहाँ पर है, कश्मीर से कन्याकुमारी तक कितना है आपको बोलना है ये, ये वाला पोर्शन जो है यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस है आपको बोलना है थर्टी टू हंड्रेड किलोमीटर है। तो यहाँ पर इसका मतलब ये लैटिट्यूड है, इसका मतलब इंडिया का लैटिट्यूडनल एक्सटेंट ज़्यादा है और लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट कम है, बस इतना आपको ठीक है याद रह गया ये। अब नेक्स्ट चलो, हो ये हो गया, ठीक है। हम्म India is located in the northern hemisphere, ठीक है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अगर आप हेमिस्फीयर देखोगे तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आ रहा है, ठीक है। लेकिन फिर अब अगर आप देखोगे ये, ये लाइन पे आप ड्रॉ करो, कौन सी वाली लाइन, ये वाली लाइन ड्रॉ करके फिर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में आ जाता है। तो हेमिस्फीयर अगर आएगा सिर्फ हेमिस्फीयर का ही बोला जाएगा, आपको बोला नॉर्थ हेमिस्फीयर आ जाएगा, ठीक है।
ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आपको पता ही है, मैंने आपको बोला ये डिवाइड करता है इंडिया को दो इक्वल पार्ट्स में, ठीक है। ये फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का मतलब ये एक ऐसी लाइन होती है, एक ऐसा लैटिट्यूड होता है जो इंडिया को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। कितने स्टेट्स के थ्रू पास होता है वो भी आपको पता है, वो मैंने आपको बता दिया है ऑलरेडी, ठीक है। लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट भी मैंने बताया। लॉन्गिट्यूडनल कितना था, eight degree four minute thirty seven, thirty eight degree four minute north से लेकर thirty seven degree six minute north तक जो होता है ये कौन सा होता है, ये लैटिट्यूड्स होता है। लॉन्गिट्यूड्स का मतलब sixty seven degree seven minute और ninety seven degree twenty five east जो है देख सकते हो आप, ठीक है। इंडिया के नेबर्स की मैं बात करूँ, इंडिया के नेबर सेवन नेबर्स हैं जो कि लैंड नेबर्स है इंडिया के, और मैंने बोला था आपको ओशन के साइड से उसका कौन है, आ, आ, श्रीलंका है, और यहाँ पर एक साइड से मालदीव्स भी आप बोल सकते हो, ठीक है। ये यहाँ तक मैंने आपको बताया। ये पूरा जो ये इस पीडीएफ पे लिखा है ना, इस वाली पीडीएफ पे जो लिखा है ना ये वाला, ये आपको टिप्स पे होना चाहिए। इंडिया के साथ कौन कौन, पाकिस्तान के साथ कौन कौन सा स्टेट बॉर्डर बनाता है, चाइना के साथ कौन कौन सा स्टेट बॉर्डर बनाता है, म्यांमार के साथ कौन सा स्टेट बॉर्डर बनाता है, बांग्लादेश के साथ और नेपाल के साथ और भूटान के साथ, क्योंकि यहाँ से आपको, यहाँ से एक क्वेश्चन मिल, मिल सकता है आपको। आ रही बात, अगर पॉलिटिकल डिवीजन से क्वेश्चन पूछ पूछेगा तो यहाँ से डेफिनेटली पूछ जाएगा, पूछ, पूछ लेगा वो, ठीक है। ये भी मैंने आपको बताया ऑलरेडी, मैंने आपको बता दिया। ये फैक्ट्स हैं जो हमें पढ़ना है। लेकिन इन फैक्ट्स से पहले मैं आपको एक इंटरनेशनल बाउंड्रीज, क्योंकि इंडिया और हम पॉलिटिकल डिवीजन्स पढ़ रहे थे, इंडिया और उसके नेबर्स के साथ <clears throat> नेबर्स के साथ भी हम बात करनी है और इंडिया के स्टेट्स के थ्रू भी, इंडिया के जितने भी स्टेट्स हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट है यहाँ से क्वेश्चन जो बनता है वो बनता है इंडिया और इंडिया और इसके नेबर्स के साथ बॉर्डर लाइन का नाम क्या है। आपको याद रखना है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ, मुझे मैप पे आना पड़ेगा। ये देखो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ, ठीक है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ एक बाउंड्री लाइन होती है। ये देखो आप देख सकते हैं मैप पे, ये ये अफगानिस्तान है, ये पाकिस्तान है, ये इंडिया है। अरे बात में इस तरीके से आप चल सकते हो। तो यहाँ पर आप ध्यान से देख सकते हो, मैंने बोला आपको पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ क्या है, <clears throat> ठीक है, डी ए पी डैप याद रखो। डी ए पी का डैप का मतलब होता है, डी हो गया डूरेंड लाइन, याद रखो डूरेंड लाइन, ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान में के बीच में जो बॉर्डर लाइन है उसको नाम दिया गया है डूरेंड लाइन। एमसीक्यू पूछा गया है इसलिए मैं यहाँ पर इसको ज्यादा फोकस कर रहा हूँ। ये हो गया एक। आर आई पी याद रखो, रिप रिप याद रखो, ठीक है, <clears throat> आर आई पी रिप, ठीक है। एक सेकंड रुको, मुझे देखने दो यहाँ पर। हम्म हाँ चलो अब हम बात करते हैं R I P. R I P का मतलब R I P Red Cliff India और पाकिस्तान में है। फिर से मैं रिपीट करूँ, रेड क्लिफ इंडिया और पाकिस्तान में है। अब ये इंडिया स्टेट है, जब तक आप विजुअलाइज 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 नहीं करोगे चीज़ों को तब तक चीज़ें समझ नहीं आएगी। ये पाकिस्तान है, ये इंडिया हो गया, ये पाकिस्तान हो गया, बीच में से एक ऐसी लाइन आ जाती है और ये लाइन जो इसको बोला जाता है आर मतलब रेड क्लिफ, ये था एक रेड क्लिफ, उसके बारे में मैंने मैंने आपको बताया था। ये आपको याद रखना, एग्जाम में पूछा गया, आज ये क्वेश्चन लगा लो, आज ही निकल जाएंगे ये क्वेश्चन, ठीक है। तो याद रखना ये कब बनाया गया था रेड क्लिफ, आपको पता है जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ था 1947 में, ठीक है, अगस्त 1947 में, ठीक। उसके बाद मैकमोहन लाइन याद रखना, क्योंकि इंडिया चाइना के साथ बॉर्डर बनाता है।
McMahon line, Mac M A H O N, McMahon line आपको याद रखना है, ये किसने ड्रा किए हैं, सॉरी ड्रा नहीं, ये कब 1914 में इसको बनाया गया है। क्वेश्चन आ जाएगा कि मैकमोहन लाइन को कब बनाया गया, आपको बोला 1914 में इंडिया और चाइना के बीच, इसको बोलता है मैकमोहन लाइन। आ रही बात समझ, ठीक है। इट वाज, ठीक है भाई सर, इट वाज डन, छोड़ो इसको। हाँ, ट्वेंटी फोर्थ पैरेलल का याद रखो, twenty fourth parallel, twenty fourth parallel का भी आप क्वेश्चन देख सकते हो। Pakistan claims that it is boundary between India and Pakistan, Rann of Kutch, ठीक है, India and Pakistan, India and Pakistan, Rann of Kutch, but India does not accept it. Twenty fourth parallel line क्या बोल रहा है, ये बोल रहे हैं पाकिस्तान क्लेम कर रहा है जो इसकी बाउंड्री है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में से, जो रन ऑफ कच्छ जो है ये पाकिस्तान के साथ बिलोंग करता है, लेकिन इंडिया बोल रहा है कि नहीं, इंडिया इसको एक्सेप्ट नहीं करता है। पूछा नहीं जाएगा पर स्टिल पता होना चाहिए। मैगंट याद रखो, मैगनॉट लाइन, मैगनॉट लाइन जो है ये जर्मनी और फ्रांस में है। अब आप बोलोगे सर आप इतना ही क्यों बोला आपने, आप ऊपर क्यों नहीं बोलते हो, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया इसलिए मैंने इसको टिक करके रखा है कौन कौन सा पूछा गया है। बस पहले दो जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और पहले तीन जो है मैकमोहन लाइन से लेकर ये वाले दो जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट है। आ रही बात समझ? हम्म, कुछ और फैक्ट्स हैं जो आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर कुछ एक पॉइंट पे देखा, southern hemisphere is warmer and then northern hemisphere, whereas south pole is cooler than the north pole. ये आपको याद रखना, ये एक फैक्ट है, आपको पता है जो है ये आपको याद रहिए, ये साउदर्न हेमिस्फीयर है, ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, सॉरी ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है। बोला जाता दो हेमिस्फीयर में सबसे वार्मर कौन सा है, साउदर्न हेमिस्फीयर वार्मर है as compare to normal, as compare to northern hemisphere, number first है। उसके बाद आपको ये भी पता है, ये हो गया नॉर्थ पोल, यहाँ पर ये हो गया N P that is north pole, ये हो गया साउथ पोल। और बोला जाता है साउथ पोल जो होता है ये कूलर होता है as compare to north pole. Confuse नहीं होना, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर कूलर है, देखो फिर से समझाता हूं मैं, फिर से समझाता हूं, ध्यान फोकस रखो। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर जो है ये कूलर है, लेकिन नॉर्थ पोल जो है ये वार्मर है, ये वार्मर है, याद रखो, ठीक है। साउथ पोल जो है ये, सॉरी साउदर्न हेमिस्फीयर जो है ये वार्मर है, लेकिन खुद साउथ पोल क्या है, ये कूलर है। ये फैक्ट है, ये आपको याद रखना है। जब मैं क्लाइमेट पढ़ाऊंगा वहां पर मुझे बोलना है। ये एक्चुअली एक इफेक्ट होता है, सी का इफेक्ट। अगर आप साउदर्न हेमिस्फीयर में देखो कि साउदर्न हेमिस्फीयर में मैक्सिमम पानी है, आप देख अटलांटिक ओशन है, Arctic ocean, sorry Atlantic ocean है, पैसिफिक सी है, पैसिफिक ओशन है, ये सभी ओशन जो हैं, ठीक है, <clears throat> ये साउदर्न पार्ट में आप देख सकते हो इंडियन ओशन, सभी जो है साउदर्न पार्ट में देखने को मिल रहा है। तो ये ओशन का एक क्या एक कैरेक्टरिस्टिक क्या है ओशन की, जब मैं लैंड ब्रिज और सी ब्रिज आपको पढ़ाऊंगा ना क्लाइमेट में, वहाँ आपको समझ में आ जाएगा। वहाँ पर एक्चुअली क्या होता है, ओशन जो होता है ना, इसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक होती है, ओशन की एक कैरेक्टरिस्टिक्स ये होती है, ये जब ये स्लोली क्या होता है, वार्म होता है और स्लोली क्या होता है, कूल भी होता है। लेकिन लैंड की एक प्रॉब्लम क्या होती है, लैंड की प्रॉब्लम क्या होती है, लैंड फास्ट कूल भी होता है और फास्ट वार्म भी होता है। समर में लैंड बहुत ज़्यादा वार्म हो जाता है, जब समर में लैंड बहुत ज़्यादा वार्म होता है तो इंडिया में, यहाँ पर समझो इस पॉइंट को, समझो इस फैक्ट को, <clears throat> देखो देखो होता क्या है, देखो होता क्या है। समर की मैं बात करूँ, समर की मैं बात करूँ, समर में क्या होता है, लैंड काफ़ी ज़्यादा हीट हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा हीट जब एब्जॉर्ब कर लेता है तो यहाँ पर टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई देखने को मिल रहा है लैंड के ऊपर। लेकिन यही अगर हम कंपेयर करेंगे ओशन की बात, उस टाइम इंडियन ओशन या अरेबियन सी की बात, इंडियन ओशन की बात करेंगे या बे ऑफ बंगाल की बात करें, यहाँ पर जो होता है वाटर तो होता है, ये वार्म होता है लेकिन ज़्यादा नहीं होता, कम होता है, बहुत कम वार्म होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, ठीक है, ये को जो विंड जो वार्म क्या बोलते हैं उसको, लैंड ज़्यादा वार्म होता है और ओशन क्या होता है, कूल होता है एज कंपेयर टू लैंड। मैं कंपैरिजन बता रहा हूँ, रिलेटिव कंपैरिजन मैं कर रहा हूँ। तो यहाँ पर इसके इफेक्ट की वजह से वाटर का जो ये कूलिंग इफेक्ट जो होता है समर में, वार्म तो होता है, याद रखो वाटर वार्म तो होता है लेकिन उतना नहीं होता जितना लैंड होता है। इसका मतलब जो भी यहाँ पर जो भी कोस्टल रीजन जो है, जो किसके साथ रहते हैं, इंडियन ओशन या अरेबियन सी के साथ बॉर्डर्स बनाते हैं, ये इनका टेम्परेचर जो रहता है वो नॉर्मल रहता है, 25, 26, 27 रहता है। किसमें, समर्स में। आ रही बात समझ। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हमें क्या होता है, यहाँ पर हमें गर्मी देखने को नहीं मिल रही है समर्स में। ये हो गया एक पॉइंट, ये वाला पार्ट जो जनरली कोस्टल रीजन आप याद रख सकते हो। विंटर की बात करेंगे, विंटर में क्या होता है, विंटर में लैंड काफी ज्यादा, मैंने क्या बोला था, लैंड की एक प्रॉपर्टी थी, जल्दी कूल भी होता है जल्दी ठंडा भी होता है। तो विंटर में लैंड क्या होता है, बहुत ज्यादा कूल होता है, बहुत ज्यादा कूल होता है। लेकिन वाटर क्या होता है, वाटर सॉरी ओशन क्या होता है, ओशन वार्म होता है एज कंपेयर टू लैंड से। जब ओशन वार्म होता है एज कंपेयर टू लैंड से, इस वार्मनेस का इफेक्ट कहां पर आता है, कोस्ट पे। स्टिल यहां पर फिर से टेम्परेचर वही होता है जो कि कम से कम 20, 22, 23 के आसपास होता है। थोड़ा सा वेरिएशन देखने को मिल रहा है as compare to summer temperature से। अगर समर का टेम्परेचर 25 होगा, विंटर का टेम्परेचर क्या होगा, 20, 22, 21, 19, 18 इसके आसपास होगा। तो ये ओशन का इफेक्ट देखने को मिल रहा है। इसलिए बोला जाता है साउदर्न हेमिस्फीयर जो है वो क्या होता है, वो वार्मर होता है और जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर वो कूलर होता है। ये आपको इतना बस इतना आपको याद रखना है। ये भी आपको पता चला जो साउथ में जो ये रीजन है इसमें टेम्परेचर क्यों नॉर्मल होता है as compare to north India से, क्योंकि नॉर्थ इंडिया में लैंड पोर्शन है, लेकिन साउथ इंडिया में बॉर्डर बनाता है किसके साथ, वाटर के साथ। वाटर का इफेक्ट यहाँ पर ज्यादा देखने को मिल रहा है। आई होप यहाँ तक ये पॉइंट आपको समझ आया होगा। अब मैं थोड़ा सा तेज चलूंगा, थोड़ा सा मुझे फैक्ट से पढ़ना है, आपके जहन में रहेगा क्या होता है, ठीक है। <clears throat> हम्म क्वेश्चन आ जाएगा इसमें से। सबसे पहले एरिया इंडिया का कितना है, इतना आपको ये इंडिया के फीचर्स है। एरिया इंडिया का कितना है, 3.28 million square square kilometres, million square kilometres याद रखना। और ये भी आपको याद रखना, क्वेश्चन पूछा गया ये कितना कंट्रीब्यूट करता करता है, आपको बोला 2.4% of world's total geographical area जितना भी है। लेंथ कितनी है नॉर्थ टू साउथ, ठीक है, यहां पर लिखा है 3214, अप्रोक्सीमेट आप लिखोगे 3200, याद रखो अप्रोक्सीमेट आप 3200 याद रखो। विड्थ इसकी, विड्थ इसका मतलब जो ईस्ट से वेस्ट एक्सटेंट जो है, यहाँ पर ईस्ट से वेस्ट की बात करेंगे 2933 है, लेकिन मैंने अप्रोक्सीमेट अभी बोला था 2900 आपको याद रखने के लिए। ये हो गया, इसका मतलब ये जो ईस्ट टू वेस्ट, ये नॉर्थ टू साउथ जो होता है इसको बोलते हैं लैटिट्यूडनल एक्सटेंट, और ईस्ट टू वेस्ट होता है इसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट। लैटिट्यूडनल एक्सटेंट आपको पता ही है, ये वाला जो है इन टर्म्स ऑफ डिग्रीज, ये मैंने आपको बोला eight degree four minute north to thirty seven degree six minute north. ये कौन सा होता है? ये होता है लैटिट्यूडनल एक्सटेंट जो मेन लैंड का। लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट आप बात करोगे सिक्सटी एट डिग्री, ये मैंने आपको बोला है पहले, क्योंकि अब यही आपको टेबल आपको याद रखना है। उसके बाद southern most point of Indian mainland, आपको मैंने बोला था साउदर्न मोस्ट पॉइंट जो है इंडियन मेनलैंड का। देखो एक है यहाँ पर, ये मैंने इंडिया बनाया, एक है इंडिया का ओशन भी, क्योंकि यहाँ पर अगर देखोगे अंडमान एंड निकोबार भी प्रेजेंट है और लैंड भी प्रेजेंट। लैंड तक जो है, लैंड का टिप जो है साउदर्न मोस्ट पॉइंट आपको बोलना है वो होता है कैप ऑफ कैमोरिन, याद रखना कैप ऑफ कैमोरिन, या इसको बोलता है कैप ऑफ कन्याकुमारी, कन्याकुमारी भी बोल सकते हैं, कैप ऑफ कैमोरिन भी बोल सकते हैं। ये साउदर्न मोस्ट पॉइंट है इंडिया का। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर लिखा भी है इस सिक्स में मेन लैंड की बात करें, सिर्फ लैंड की बात करें, लेकिन जब आप जाओगे, क्योंकि ओशन भी है इंडिया का, वहाँ पर भी आपको क्या देखने को मिला, आइलैंड्स देखने को मिला। तो सबसे एंड वाला पॉइंट जो है इंक्लूडिंग आइलैंड्स की अगर हम बात करेंगे तो वो कौन सा है, वो इंदिरा पॉइंट है, साउदर्न मोस्ट पॉइंट ऑफ। देखो साउदर्न दो पॉइंट्स मैंने बोले, कोई पॉइंट सिक्स देखो southern most point of India mainland जो है कन्याकुमारी है, दूसरा southern most point of India जो है, ये पूरे इंडिया की बात है। अगर वो प्रिसाइसली मेंशन करता है कि मेन लैंड का बताओ फिर कन्याकुमारी बताओ, अगर वो मेंशन नहीं करता है कि मेन लैंड, इतना ही लिखता है southern most point of India, तब आपको इंदिरा पॉइंट ही मेंशन करना है। जो मैंने आपको परसों भी बोला है, बच्चों ने इस पर क्वेश्चंस भी किए थे, उन्होंने मुझे सेंड भी किया था इसके ऊपर, ठीक है। तो ये जो होता है साउदर्न मोस्ट पॉइंट, ये कहाँ पर है, आपको बोला six and half degree north में है, इसको इंदिरा पॉइंट बोलते हैं, पैग मेलन पॉइंट भी बोला जाता है। क्वेश्चन है कहाँ पर है, आपको बोलना है ग्रेट निकोबार में है। सभी क्वेश्चन पूछे गए एग्जाम में, आज ही बुक को खोलो प्रैक्टिस करते जाओ। लॉन्गेस्ट रिवर जो है लेंथ वाइज आपको याद है, देखो एक होता है रिवर होते हैं, एक होता है वॉल्यूम वाइज होता है एक रिवर, ठीक है, या जिसको बोलते हैं एरिया वाइज रिवर होता है, या वॉल्यूम वाइज भी बोल सकते हैं आप। दूसरा जो होता है, दूसरा होता है लेंथ वाइज, लेंथ वाइज जो एरिया होता है, सॉरी लेंथ वाइज जो रिवर होता है उसके बारे में पढ़ना। लेंथ वाइज जो है दैट्स गंगा। मैं दो रिवर्स का नाम लिखूंगा, G A N G A, Ganga की मैं बात करूंगा और ब्रह्मपुत्रा की मैं बात करूंगा। लेंथ लंबाई किसकी ज्यादा है आपको बोलना, लंबाई सबसे ज्यादा जो है गंगा की है, लेकिन सबसे ज्यादा पानी किसमें है, ठीक है, पानी किसमें है, वॉल्यूम वाइज कौन सा है, आपको बोलना ये ब्रह्मपुत्रा है, ठीक है, ये लार्जेस्ट रिवर है इंडिया का। लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड, कौन सा आइलैंड, रिवराइन आइलैंड, याद रखना ये पूछा गया है, मुजली आइलैंड याद रखो, रिवराइन आइलैंड है, ठीक है। In river Brahmaputra in Assam, ये कहां पर ब्रह्मपुत्र रिवर में देखने को मिल रहा है। It is also the world's largest fresh water riverine island, fresh water riverine island world का लार्जेस्ट कौन सा है, आपको बोलना Majuli island. Largest oceanic island middle Andaman, मैंने बोला था आपको, अगर आपने देखा होगा मैंने इंडिया बनाया था, फिर मैंने यहाँ पर क्या बनाया था, आइलैंड्स की मैंने बात की थी, मैंने किया था बात अंडमान एंड निकोबार की बात की थी मैंने, ठीक है। तो इसमें से ओशनिक आइलैंड सबसे बड़ा कौन सा, मैंने बोला था साउथ अंडमान भी है, मिडिल अंडमान भी है, नॉर्थ अंडमान भी है, उसमें से मिडिल अंडमान जो है, ठीक है, वो क्या है, लार्जेस्ट ओशनिक आइलैंड है। क्वेश्चन आपको याद रखना है। हाईएस्ट डैम इंडिया का कौन सा, टेहरी डैम, टेहरी डैम याद रखो, ठीक है।
ठीक है। <clears throat> टेहरी डैम याद रखना, Tehri dam T H E R I highest पूछा गया क्वेश्चन में, हर क्वेश्चन में एग्जाम में पूछा जाता है ये वाला पॉइंट। टेहरी डैम जो ये इंडिया का हाईएस्ट डैम है, याद रखो। हाईएस्ट डैम कैसे आप याद रखिए, क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है किस रिवर पे, आपको बोलना है टेहरी डैम जो ये भागीरथी रिवर में है। क्वेश्चन है कि भागीरथी रिवर कहाँ पर है खुद ही, आपको बोला उत्तराखंड में, ठीक है। ये world highest rock based dam है। रॉक बेस्ड देखो, एक और हमारे पास अर्दन डैम होता है, दूसरा होता है रॉक बेस्ड डैम होता है, एक होता है कंक्रीट का डैम होता है हमारे पास, वुड का डैम भी होता है हमारे पास, बहुत सारे टाइप्स ऑफ डैम होते हैं हमारे पास। लेकिन जो हमारे पास ये कौन सा डैम है, ये हमारे पास है रॉक बेस्ड डैम है। ये सबसे वर्ल्ड का हाईएस्ट रॉक बेस्ड डैम है। तो हाईएस्ट डैम इंडिया का कौन सा, आपको बोला टेहरी डैम। अब आपको कोड क्या मैं बताऊंगा, <clears throat> देखो ठीक है, आपको क्या उत्तर टू टेहरी, ठीक है, आपको इतना याद रखना है कि उत्तर टू टेहरी वो भाग गया, कौन भाग गया, आपको लिखना वो भाग गया, भाग कहाँ गया, उत्तर से लेकर टेहरी तक चला गया। उत्तर का मतलब उत्तराखंड से लेकर टेहरी का मतलब टेहरी डैम, बी का मतलब बाघ का मतलब भागीरथी, ठीक है। वो भाग गया कहाँ से कहाँ तक, उत्तर से टेहरी, ठीक है। या मिल्खा सिंह भी बोल सकते, कुछ भी बोलो आप, मिल्खा सिंह भाग गया फ्रॉम उत्तर टू टेहरी, क्योंकि वो ज्यादा भागने में मशहूर है ना, उसकी एक मूवी जो, जो एक मूवी कुछ है उसका नाम, ठीक है, याद रखा। हाईएस्ट डैम क्या है, टेहरी डैम। उत्तर टू टेहरी, उत्तर का मतलब उत्तर प्रदेश, सॉरी उत्तराखंड स्टेट है, टेहरी का मतलब टेहरी डैम, भागीरथी का मतलब भागीरथी रिवर। क्वेश्चन पूछा जाता है इंडिया का हाईएस्ट डैम किस रिवर पे, आपको बोलना भागीरथी पे। क्वेश्चन पूछा जाएगा वहीं से, Tehri dam is the highest dam of India, in which river it is located, आपको बोलना it is located in the Bhagirathi river. Question पूछा जाएगा Tehri dam is located in the Bhagirathi river of India, in which state it is present, आपको बोलना it is present in Uttarakhand state. तो इसलिए मैंने हर एक पॉइंट यहाँ पर इसमें मेंशन किया हुआ है। लॉन्ग लॉन्गेस्ट डैम, ये तो हो गया हाईएस्ट डैम, दूसरा हो गया लॉन्गेस्ट डैम, आपको बोला हीराकुद डैम। हीरा, हीरा कहाँ पर चला गया, उड़ीसा में, ठीक है, उड़ीसा में हीरा देखने को मिल रहा है। हीरा जो है वो उड़ीसा में ज्यादा देखने को मिल रहा है। ये कोड एक है, हीरा, एच I R A, हीरा कहाँ पर है, उड़ीसा में है। तो इसका मतलब हीराकुद डैम जो है ये कहाँ पर है, आपको बोला हीराकुद डैम जो है ये कहाँ पर, उड़ीसा में है। कहाँ पर, उड़ीसा में है। और किस रिवर में, आपको बोला महानदी रिवर, महानदी रिवर याद रखो, महानदी, ठीक है, ठीक है, महा उड़ीसा और हीराकुद डैम, ठीक है, ये आपको याद रखना, ये महानदी रिवर याद रखना इस पॉइंट को, ठीक है। ये हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट्स में एक्चुअली एक टॉपिक होता है जीएस में, उसमें से ये चीज़ें पढ़नी पड़ती है, लेकिन आपको ये फैक्ट याद रखना ही है इंडिया के बारे में। एक और लॉन्गेस्ट, लॉन्गेस्ट ब्रिज जो है महात्मा गांधी सेतु ऑन रिवर गंगा, ये आपको याद रखना पटना में है। हाईएस्ट वाटरफॉल जो है जॉग फॉल, याद रखना जॉग फॉल जो है हाईएस्ट वाटरफॉल है। क्वेश्चन पूछा जाएगा कहाँ पर है, आपको बोलना है कर्नाटका में। क्वेश्चन पूछा जाएगा किस रिवर में, आपको बोलना है सरस्वती रिवर में। इन पॉइंट्स को आप इग्नोर नहीं कर सकते, आपको ये याद रखना ही रखना है। हाईएस्ट वाटरफॉल इंडिया का आपको बोलना है जॉग फॉल। अगर कहीं पर जाना होगा तो जाना इस यहाँ पर, ठीक है, कभी जाते हो घूमने शुमने के लिए, ठीक है, तो जाना चाहिए सरस्वती जॉग फॉल कर्नाटका में आप जा सकते हो, ठीक है।
Longest canal Indira Gandhi canal याद रख सकते, मैंने आपको अभी बोला राजस्थान कैनाल जिसको बोला थार डेजर्ट की मैंने अभी बात की थी। लॉन्गेस्ट बीच जो है मरीना बीच याद रखो चेन्नई में, अगर बीच में जाना है तो चेन्नई में चले जाओ, लॉन्गेस्ट बीच देखने को मिलेगा, ठीक है, याद रखना इस चीज को। लॉन्गेस्ट कोस्टल लाइन आपको पता है गुजरात में, सबको पता है। देखो अगर आप देखोगे यहाँ पर इस तरीके से बोल रहा है, देखो मैं आपको मैप पे ही दिखाऊंगा तब आपको समझ में आएगा। देखो एक्चुअली आप बोलोगे कि कोस्टल लाइन तो यहाँ पर इसकी ज्यादा है, यहाँ पर इसकी ज्यादा है, यहाँ पर इसकी नहीं। अगर आप देखो इसको, ये अगर ये है ना, ये कुछ इस तरीके से गुजरात का इस तरीके से, ये ऐसे गुजरात है, लेकिन जब आप देखते हो इसका यहाँ से मेजर करते हो, ये भी मेजर करते हो, यहाँ से अंदर भी है, फिर वापस बाहर है, फिर से ये अंदर है, फिर से ये बाहर है, फिर से अंदर है, तो जब इसके डिस्टेंस को कैलकुलेट करते हैं तो ये ज़्यादा आ जाता है कोस्टल लाइन। तो क्वेश्चन आएगा कि सबसे लॉन्गेस्ट कोस्टल लाइन किस स्टेट की है, आपको बोलना है जो पानी के साथ बॉर्डर बनाता है, आपको बोलना है वो है क्या बोलते हैं उसको, गुजरात जो है। इतना भी याद रखना है आपको कि सिक्सटीन हंड्रेड किलोमीटर इसकी कोस्टल लाइन जो है इसकी लेंथ है। I hope यहाँ तक ये बात समझ आई होगी, ठीक है। उसके बाद आंध्रा कोस्ट, आंध्र प्रदेश का कोस्ट सेकंड नंबर पे, पहला गुजरात पे है, दूसरा आंध्र प्रदेश का है, ठीक है, नाइन हंड्रेड किलोमीटर, आपको ये याद रखना है, ठीक है। उसके बाद हाईएस्ट पीक आपको पता ही है, हाईएस्ट पीक जो है माउंट केटू, ये इंडिया का माउंट केटू, और इस माउंट केटू का दूसरा नाम गॉडविन ऑस्टिन, इसका दूसरा नाम एक और है क्यूग्रिब इसको बोला जाता है। कितनी हाइट है इसकी, आपको बोलना है eight six one one metres की हाइट है। It is the world second highest peak after Mount Everest, world का second highest peak after Mount Everest. बच्चों का ये कंफ्यूजन है, कंचनजंगा मैंने बोला था आपको, वो बोल रहे कि नहीं सेकंड पीक इंडिया का, इंडिया का सेकंड जो है फर्स्ट पीक जो वो कंचनजंगा है। अरे बात समझ, लेकिन वो गलत है क्योंकि आपको इस हिसाब से देखना ना, हाइट के हिसाब से आपको देखना है, उसकी हाइट ज्यादा है एज कंपेयर, अगर आप उसकी हाइट देखोगे एट सिक्स समथिंग है उसकी, और यह उसके उसका और और ज्यादा है, उसको ज्यादा है इससे एज कंपेयर टू इससे। तो याद रखना इतना कि हाईएस्ट पीक वर्ल्ड का है माउंट एवरेस्ट, जिसका eight eight four eight point six eight है, पॉइंट एटी सिक्स है, और उसके बाद माउंट एवरेस्ट, इसके बाद माउंट के टू है, याद रखना एट सिक्स वन वन, और कंचनजंगा की हाइट इससे कम है। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, पता नहीं कहां पर ऑब्जेक्ट देखा है, उसकी की गलत होगी शायद। हाईएस्ट पीक तो के टू आपको याद रखना है गॉडविन ऑस्टिन, ये इंडिया में है, ठीक है। और सेकंड हाईएस्ट पीक इंडिया का है, और sorry first highest peak India का and second highest peak world का है। लार्जेस्ट डेजर्ट आपको पता है great Indian desert in Rajasthan, जिसको थार डेजर्ट अभी मैंने बोला। कोल्डेस्ट प्लेस जो है इंडिया में आपको याद रखना द्रास, जम्मू एंड कश्मीर में द्रास है, ठीक है। द्रास सेक्टर जैसे आप बोल रहे हैं, आप बोल सकते लद्दाख के पार्ट में है, और यहाँ पर कितना टेम्परेचर होता है आपको बोलना है 45 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर माइनस होता है, माइनस माइनस। यहाँ पर अंडे भी लाते हैं ना, एग भी लाते हैं ना, उसको भी तोड़ना होता है हथौड़े से, ठीक है। तो इस तरीके से वो फ्रीज हो जाता है। हॉटेस्ट प्लेस, हॉटेस्ट प्लेस याद रखो, ठीक है, बिरिया वाली याद रखो, ब्रिया वाली, सॉरी ब्रिया वाली एक जगह है, ये राजस्थान में हॉटेस्ट प्लेस है, डेफिनेटली हॉटेस्ट प्लेस राजस्थान में ही होगी, लेकिन एग्जैक्ट लोकेशन कौन सा आपको बोला बिया वाली, आपको बोलना ये कहाँ पर किस डिस्ट्रिक्ट में, आपको बोला बीकानेर डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान, ये आपको याद। वेटेस्ट प्लेस, वेटेस्ट प्लेस याद रखो, वेटेस्ट प्लेस जो है वो मावस सिनराम, माओसिनराम आपको याद रखना है। वेटेस्ट प्लेस इंडिया में, लोकेशन कहां पर आपको बोले मेघालय में, यहां पर एक साल में ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी सेंटीमीटर रेनफॉल होता है। देखो अभी राजस्थान में कितना होता है, लेस देन 25 सेंटीमीटर रेनफॉल राजस्थान में होता है, लेकिन यहाँ पर देखो कितना रेनफॉल होता है। इसको बोला जाए ये वेटेस्ट प्लेस कंसिडर किया जाता है, इसको नाम याद रखना है मावासिनराम जो मेघालय में है। फॉलोड बाय चेरापूंजी, याद रखो चेरापूंजी में सबसे ध्यान से देखो, चेरापूंजी में भी बारिश बहुत ज्यादा होती है, ठीक है, कहां पर चेरापूंजी में भी, लेकिन वो बारिश एक ही टाइम पे होती है, एक ही टाइम पे, एट टाइम में वो बारिश हो जाती है, ठीक है। तो याद रखना सबसे पहला मावासिनराम, उसके बाद जो होता है चेरापूंजी, चेरापूंजी दूसरे नंबर पे है, ठीक है। Both these place are located in Khasi hills of Meghalaya, ये खासी जैंतिया, ठीक है, मैंने आपको बोला था मिरी, मिशमी, खासिया, जंतिया, एबोर, ठीक है, ये सभी मैंने आपको हिल्स के नाम बोला था। तो खासी हिल्स जो है मेघालय के वहां पर होता है। ये एक्चुअली हिल ऐसा है, देखो यहाँ पर कैसे है ये, ये कुछ हिल कुछ ऐसा है, जब विंड्स आ जाते हैं ना, विंड्स ऐसे ऐसे आ जाते हैं, विंड्स यहाँ पर ट्रैप हो जाते हैं। जब ये ट्रैप हो जाते हैं पूरा बारिश, ये पूरा, क्योंकि विंड्स को निकलने के लिए जगह नहीं होती, फिर ये बारिश पूरा कहाँ पर होता है, इसी रीजन में होता है, ठीक है। इसे बोला जाता है खासी हिल्स। लोकेशन अगर हिल्स की देखोगे आप किसकी शेप के हिसाब से आपको पता है। एक्टिव वॉल्केनो मैंने आपको बोला था बैरन आइलैंड, मैंने कल बोला था अंडमान एंड निकोबार, ठीक है। लास्ट इंटरप्शन कब हुआ था इसका, ये अरे सॉरी लास्ट एरप्ट कब हुआ था आपको बोलना है, ये हुआ था टू थाउजेंड थर्टीन में। तो एक्टिव वॉल्केनो इंडिया में कौन सा आपको बोला अंडमान एंड निकोबार में, इसको बोलते हैं बैरन आइलैंड, ठीक है। लार्जेस्ट डेल्टा आपको कौन सा है, आपको सुंदरबंस डेल्टा है वेस्ट बंगाल में, ठीक है। ये किस किसने बनाया इसको, किसकी वजह से, गंगा और ब्रह्मपुत्र की वजह से। ये वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट डेल्टा है और मैंग्रोव्स यहाँ पर देखने को मिल रहा है। याद रखना क्वेश्चन एनवायरमेंटल इकोलॉजी में भी पूछा जाएगा और आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा ज्योग्राफी में भी, ठीक है। क्वेश्चन साइंस में भी पूछा जाएगा आपको कि लार्जेस्ट डेल्टा जो है इंडिया का कौन सा है, वर्ल्ड का इंडिया का कौन सा, आपको बोला सुंदरबंस, और ये सुंदरबंस यहाँ से वर्ल्ड का भी डेल्टा है। कौन से प्लांट्स आपको देखने को मिल रहा है, आपको बोला मैंग्रोव फॉरेस्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। किस रिवर की वजह से ये बना, आपको बोला गंगा और ब्रह्मपुत्र रिवर की वजह से ये बना है, ठीक है। लार्जेस्ट के अमरनाथ के जम्मू एंड कश्मीर में सबको पता है। लार्जेस्ट प्लेटो डेक्कन प्लेटो, ये भी आपको पता है, ठीक है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कितने स्टेट्स के थ्रू पास, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्या है एक्चुअली ये आपको बोलना है twenty three and half degree north होता है। ये कितने स्टेट्स के थ्रू पास होता है, एट स्टेट्स के थ्रू। फिर से मैं पढ़ रहा हूँ, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, मध्य, हाँ मध्य प्रदेश। ये क्वेश्चन पूछा गया है एक बार, इसलिए मैंने इसको हाईलाइट किया। देखो आपको तो ये पता है एट स्टेट जो है ये पास होते हैं किसके through, sorry tropic of cancer eight state के थ्रू पास होते हैं। लेकिन ऐसा कौन सा स्टेट है जो सबसे लॉन्गेस्ट जो है लाइन लेंथ बनाता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के साथ, मतलब जब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होता है किसके थ्रू, सॉरी यहां पर मैं दिखाता हूं, जब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से पास होता है, ऐसा कौन सा स्टेट है कि वो ज्यादा लेंथ बनाता है, किसके साथ, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के साथ, ये आपको याद रखना है, उसका नाम है एमपी, आपको याद रखना है। क्या नाम है उसका, एमपी जो है longest length of Tropic of Cancer, ठीक है। तो ये आपको याद है। तो स्मॉलेस्ट स्टेट कौन सा है, स्मॉलेस्ट लेंथ कौन सा स्टेट बनाता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के साथ, आपको बोलना है जो smallest length Tropic of Cancer से जो बनाता है उसको बोलता है त्रिपुरा, त्रिपुर, त्रिपुर, ठीक है, त्रिपुरा, त्रिपुरा याद रखना। मैं इसलिए बार बार रिपीट कर रहा हूँ सो that facts को जब तक बार बार नहीं पढ़ोगे तब तक ये जहन में नहीं बैठेगा। फिर एग्जाम में क्या होता है, एग्जाम में चीज़ें क्लिक हो जाती है, फैक्चुअल में यही मजा होता है, एक दो बार पढ़ लो फिर वहां पर एग्जाम में समझ आ जाता नहीं मैंने कहीं ना कहीं से पढ़ा, इसका आंसर यही होगा। इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन मैंने आपको ये भी बोला था 82 and half degree north east है, 82 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ नहीं है, याद रखो इसको, या वेस्ट नहीं है, 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट जो है इसको स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया बोलते हैं। ये अहमदाबाद इलाहाबाद के थ्रू पास होता है। एक जगह है उसका नाम है नैनी, नैनी पर्टिकुलरली पूछा जाता है। आप अगर वो बुक आपके पास है, क्या बोलते हैं उसको, ल्यूसेंट के, वहां पर आप देखोगे उसने एमसीक्यू दिया है कि Indian standard meridian 20 and half degree east longitude. याद रखना ईस्ट की तरफ क्या होता है, मैंने मुझे मैंने पहले बोला था ना पहले लेक्चर में, ईस्ट का मतलब लॉन्गिट्यूड होता है, नॉर्थ का मतलब क्या होता है वो लैटिट्यूड्स होते हैं, ठीक है। ईस्ट लॉन्गिट्यूड पे होता है, आपको बोलना है ये नैनी इलाहाबाद जो है पास होता है। I hope यहां तक आपको ये बात याद रखनी है, ठीक है। ये पढ़ लेना, आप ये खुद पढ़ सकते हो। आप कौन सा वाला, पौंडीचेरी जो है या पुदुचेरी भी आप बोल सकते हो इसको, ठीक है। ये फ्रेंच कॉलोनी थी, ठीक है, before it was include India, India में इंक्लूड करने से पहले ये क्या थी, ये एक फ्रेंच कॉलोनी थी। उसके बाद सितंबर 2016 में क्या, सॉरी 2006 में क्या हुआ, the territory change its official name Pondicherry to Puducherry, Puducherry, ठीक है। पहले क्या था, पहले इसका नाम था पौंडीचेरी, उसके बाद इसका नाम किया गया चेंज, पुदुचेरी इसको नाम रखा गया है, विच मीन्स न्यू विलेज, एक नया गांव है ये, ठीक है। In Tamil language, in Tamil language, Tamil language में पुदुचेरी को बोला जाता है एक न्यू विलेज तमिल लैंग्वेज में। The territory is also known as French river Riviera, Riviera of the east. Question पूछा जाएगा ऐसी कौन सी टेरिटरी है जिसको बोला जाता है French Riviera of the east, आपको बोलना है French Riviera of the east को बोला जाता है, ये पुदुचेरी जो है उसको बोला जाता है क्योंकि ये फ्रेंच कॉलोनी थी, ठीक है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, बस यही इंपॉर्टेंट था इसमें जो आपको याद रखना है। I hope यहाँ तक ये बातें आपको समझ आई होगी। कुछ और इंपॉर्टेंट लाइन था ये मैंने आपको बोला है। उसके बाद हाँ हाँ ये मैंने बोला, ये मैंने आपको बोला। एक और चीज है, अर्थ की शेप क्या है, अर्थ की शेप ओवल शेप नहीं है, याद रखना ओवल शेप नहीं है। ज्योग्राफी के लैंग्वेज में इसको ओवल शेप नहीं बोला जाता है, इसको बोलते हैं जियोइड, याद रखना जियोइड। जियोइड का मतलब आपने आ, क्या बोलते हैं उसको यार, ऑरेंज देखा होगा, ऑरेंज कैसा होता है, ऑरेंज आपने देखो कुछ इस तरीके से होता है ना ऑरेंज, ऑरेंज कुछ इस तरीके से होता है ना, ऑरेंज कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर इस पॉइंट को, यहाँ पर इसको बोला जाए इस तरीके से बोला जाता है। यहाँ पर ये फ्लैट होता है, यहाँ पर ऊपर थोड़ा सा ये फ्लैट होता है, इसलिए इसको बोला जाता है, क्या बोलते हैं, जियोइड बोलते हैं, ठीक है। इस तरीके से फिर से मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर ये फ्लैट होता है और यहाँ पर मिडल में क्या होता है, ये बल्ज होता है, मिडल में बल्ज होता है और टॉप पे फ्लैट होता है, इसको बोला जाता है जियोइड। याद रखना, क्वेश्चन देखने को मिलेगा जियोइड अर्थ की डिस्क्रिप्शन क्या है, अर्थ के बारे में डेटा है, ठीक है, आपको बोलना है ये जियोइड है। वाटर 71% आपको पता है, land 29%, age of earth 4.5 billion years ago, mass of earth कितना है याद रखने की जरूरत नहीं है, एवरेज डेंसिटी ऑफ अर्थ कितना है ये भी याद रखने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन ये पूछा जाता है रेडियस ऑफ अर्थ कितना है, आपको बोलना है 6400 किलोमीटर्स इसका रेडियस है। अगर किसी ने फिजिक्स पढ़ा होगा वहाँ पर हमेशा यूनिवर्सल ऑफ ग्रेविटेशन जब पढ़ते हैं वहाँ पर आर का यूज होता है, तो वहाँ पर हम रेडियस ऑफ अर्थ कितना लेते हैं 6400, वहाँ पर लिखा होता है 6300, लेकिन जनरली आपको याद रखना है 6400। ये एक्चुअली अगर अर्थ है, ये अर्थ का सेंटर होता है और अर्थ के सेंटर से लेकर यहाँ तक इसका अर्थ का रेडियस कितना है आपको बोलना है ये two sorry six four zero zero kilometres है रेडियस, ठीक है, किलोमीटर है, ठीक है। रोटेशनल टाइम, रोटेशन का मतलब क्या होता है, जब क्या होता है अर्थ अपनी एक्सिस के थ्रू रोटेट करता है। देखो ये एक्सिस है, मैं अर्थ बनाता हूँ यहाँ पर, ठीक है, मैं अर्थ बनाता हूँ इस तरह से, मैंने अर्थ बना लिया, ठीक है, और यहाँ पर मैंने एक लाइन ड्रॉ की है, ये एक एक्सिस होती है, ये थोड़ा सा टिल्ट होता है। जब अर्थ अपनी एक्सिस के थ्रू रोटेट करता है इसको बोला जाता है रोटेशन। क्वेश्चन पूछा गया है कि रोटेशन किसको बोलते हैं, रोटेशन बोलते हैं जब अर्थ अपनी एक्सिस के थ्रू रोटेट करता है उसको बोलते हैं रोटेशन। इसको कितना टाइम लगता है रोटेशन करने में, आपको बोलना है इसको टाइम लगता है twenty three hours and fifty six minutes, twenty three hours fifty six minutes. फिर जनरली हम कितना लेते हैं, 24 आवर्स ले लेते हैं, लेकिन एग्जैक्ट डेट जो है, जो आपको एग्जैक्टली याद रखना है वो क्या है, twenty three hours fifty six minutes जो है अर्थ को टाइम लगता है रोटेट होने में, अपनी एक्सिस के थ्रू अर्थ रोटेट होता है। दैट मीन्स जब इसको कितना टाइम लगता है, इसको एक दिन लगता है, मतलब twenty four hours fifty six minutes. इससे क्या बनता है, डे एंड नाइट बनता है। तो रोटेशन की वजह से क्या बनता है, डेज एंड नाइट्स बनते हैं, ये आपको याद रखना है। फिर रेवोल्यूशन की बात करेंगे, रेवोल्यूशन कितना है, दैट मीन्स अर्थ जब रोटेट करता है <clears throat> किसके अराउंड, आपको बोलना है सन के अराउंड, इसको कितना टाइम लगता है सन के अराउंड, <clears throat> यहाँ पर आपको याद रखना है। हाँ, रेवोल्यूशन आपको याद रखना, रेवोल्यूशन टाइम आपको याद रखो 365 डेज 5 आवर्स आपको याद रखना है। कितना इसको टाइम लगता है, इतना आपको, आपको इतना तो रोटेशन का टाइम आप याद रखो। शायद मैं, मैंने, मैंने शायद गलत बोला, 23 आवर्स 56 मिनट्स अपनी एक्सिस के थ्रू ये रोटेट करता है, ये आप खुद क्लियर कर लेना। बस इतना आपको यहाँ पर याद रखना है कि रोटेशन टाइम 23 आवर्स 56 मिनट्स होते हैं और रेवोल्यूशन का मतलब होता है जब उसको कितना टाइम लगता है, 365 डेज और 6 आवर्स एक्चुअली है, 6 आवर्स, इसने 5 लिखा है, 6 आवर्स, 365 डेज 6 आवर्स की बात की जा रही है, मतलब एक साल लगता है अर्थ को रिवॉल्व करने में। अरे बात समझ, अर्थ को रिवॉल्व करने में ये आपको ये आपको याद रखना है। कुछ बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर आपको क्या याद रखना है, आपको याद रखना है कि अर्थ का रेवोल्यूशन का टाइम जो है, रोटेशन टाइम जो है दैट इज एक दिन होता है, और रेवोल्यूशन का टाइम होता है 360, एक साल होता है। अब देखो यहाँ पर एक की पॉइंट है, 365 डेज 6 आवर्स की मैंने बात की, एक साल में 6 आवर, तो 24 आवर्स कब कब बनेंगे, कितने साल के बाद? देखो एक साल में 6 आवर है ना, 24 आवर्स कब तक बनेंगे, 4 साल में, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर हो गया। इसका मतलब 4 साल के बाद एक दिन बढ़ जाता है, इसका मतलब आपका लीप ईयर जो होता है वो 4 साल के बाद होता है। समझ में आया रीजन क्यों लीप ईयर 4 साल के बाद होता है? क्योंकि जब रोटेशन देखने को मिल रहा है वो देखने को मिल रहा है three hundred, sorry, three hundred sixty five days और 6 आवर्स की बात करेंगे, ठीक है, 6 आवर्स की बात करें। जब आप ये चीज़ करते हो 365 डेज 6 आवर्स की बात करते हो आप, तो यहाँ पर 4 साल के बाद एक क्या बनता है, एक दिन बनता है, मतलब 24 आवर्स। जब 4 साल के बाद एक दिन बनेगा, 24 आवर्स का मतलब क्या होता है, 1 डे। ये 1 डे 365 डे को ऐड करो, इसका मतलब 366 डे, इसका मतलब लीप ईयर 4 साल के बाद होता है। ये पॉइंट यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट पता ही होगा। लेंथ ऑफ ऑर्बिट याद रखने की जरूरत नहीं है। ये पूछा जाता है minimum distance from the sun और maximum distance from the from the sun, किसका, अर्थ का डिस्टेंस। देखो मैं क्या बनाऊंगा, ये मैंने बनाया सन, ध्यान से समझो, ये एक्चुअली जब हम अर्थ पढ़ते हैं वहां पर मैं आपको विजुअलाइजेशन देखा तो मजा आता है इसको, लेकिन वो हमें पढ़ना नहीं है, ठीक है। ये हो गया सन और ये हो गया हमारा अपना अर्थ प्लेनेट। अर्थ कौन सा प्लेनेट है, थर्ड प्लेनेट है, ठीक है। अब देखो ध्यान से देखो, ये जो है ये सन का नियरेस्ट लोकेशन है किसको, सपोज मैंने ये पॉइंट ए लिया है, यहाँ पर ये पॉइंट ए है, और सपोज फार फारदेस्ट पॉइंट जो है वो यहाँ पर बी है। ध्यान से समझो, ये पॉइंट जब मैं जब मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ सन से इस पॉइंट ए तक, और दूसरी लाइन में ड्रॉ करता हूँ कहाँ से कहाँ तक, सन से लेकर कहाँ तक, पॉइंट बी तक, सन से लेकर पॉइंट बी तक। अब ये पॉइंट जो है, पॉइंट बी तो दूर है, जो पॉइंट बी दूर है अर्थ से, इस पॉइंट दैट मीन्स सन और अर्थ के बीच में जो डिस्टेंस होती है, मतलब जो पॉइंट क्लोजेस्ट टू अर्थ है और दूसरा point far from the earth है, दैट मीन्स सॉरी अर्थ का वो पॉइंट जो सन से दूर है और अर्थ का वो पॉइंट जो सन के नजदीक है, वो पॉइंट जो अर्थ से दूर है, ठीक है, उसको बोला जाता है एपीहीलियन। याद रखना, डिस्टेंस जो होते हैं, ज्यादा डिस्टेंस जो होते हैं, एक ऐसा पॉइंट होता है अर्थ के ऊपर जो कि बहुत दूर होता है, फारदेस्ट पॉइंट माना जाता है, कहां से कहां तक, सन से लेकर, ठीक है, इस पॉइंट बी तक, इसको बोला जाता है एपीहीलियन। एपीहीलियन याद रखना, एपीहीलियन याद रखना। और पेरीहीलियन क्या होता है, पेरीहीलियन का मतलब होता है अर्थ का वो पॉइंट जो क्लोजेस्ट टू द सन होता है, closest to the sun point A है, इसको बोले बोला जाएगा perihelion. That means perihelion minimum distance between sun and earth होता है, और एपीहेलियन जो होता है maximum distance between sun and earth होता है। बस इतना आपको याद रखना, यही लिखा है मैंने, Minimum distance from the sun कितना होता है, किसका, अर्थ का, इसको पेरीहेलियन बोलते हैं, और maximum distance from the sun इसको एपीहेलियन बोलते हैं। ये आपको याद रखना है, याद रखने की जरूरत नहीं है, मतलब आपको याद बस इतना ही, दो टर्म्स को आप याद रखना है, पेरीहेलियन और एपीहेलियन क्या मतलब क्या होता है। Time taken by sun to reach earth, ये सन है और ये अर्थ है, कितना टाइम लगता है सन को अर्थ में पहुंचने तक, लाइट जो है कितना लाइट, जो सनलाइट निकलती है सन से, सन से जो ही लाइट निकलती है उसको कितना टाइम लगता है अर्थ में पहुंचने में, आपको बोलना है एट मिनट और एटीन सेकेंड्स इसको लगता है, ठीक है, एट मिनट और एटीन सेकेंड्स इसको अर्थ तक पहुंचने में लगता है। हाईएस्ट पॉइंट अर्थ के ऊपर कौन सा आपको बोलना है, sea Mount Everest from the mean sea level. याद रखना हमें एक मीन सी लेवल होती है, ठीक, एक लेवल होती है, बेस लेवल होती है जिसको बोलते हैं मीन सी लेवल, और मीन सी लेवल इंडिया का बॉम्बे में है, या सॉरी मुंबई में है, याद रखना इंडिया का मीन सी लेवल अभी कहाँ पर है, मुंबई में है। इससे पहले था कराची में इंडिपेंडेंस से पहले, ठीक है, उसके बाद जब इंडिपेंडेंस हुआ तो अभी कहाँ पर है, मुंबई में। ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि मीन सी लेवल इंडिया का कहाँ से लिया जाता है, आपको बोलता है बॉम्बे से लिया जाता है, कंसिडर किया जाता है। डीपेस्ट ओशनिक पॉइंट कौन सा आपको बोलना, मरीना ट्रंच, ठीक है, जैसे हाईएस्ट पॉइंट अर्थ के ऊपर कौन सा है, माउंट एवरेस्ट, लेकिन डीपेस्ट जो है दैट इज मरीना ट्रेंच, और मरीना ट्रेंच की डेप्थ ज्यादा है as compare to height of the Mount Everest से, ठीक है, height of the Mount Everest से भी इसका ज्यादा है। यहाँ पर देख सकते हैं आप माउंट एवरेस्ट का 8848 ही है, लेकिन मरीना ट्रेंच का 11034 है। आप देख सकते हो यहाँ पर ये डीपेस्ट पॉइंट है अर्थ के ऊपर, ठीक है। एवरेज डेप्थ ऑफ ओशन ये याद रखने की जरूरत नहीं, जहां जो जो पॉइंट्स मैंने टिक किया है ना और हाईलाइट किया, देखो मैंने किसको हाईलाइट किया, ये पॉइंट, ये पॉइंट मैंने हाईलाइट किया, ये पॉइंट मैंने हाईलाइट किया, एपीहेलियन पेरीहेलियन को मैंने टिक किया, जिन जिन पॉइंट्स को मैंने टिक किया ना वो सभी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, आपको वो चीजें सभी याद रखना है, ठीक है। हम्म मीन सब सरफेस टेम्परेचर, अर्थ का सरफेस टेम्परेचर जो होता है, सरफेस का टेम्परेचर फोर्टीन डिग्री याद रखना। Inclination of polar axis from orbital 23 and 26 degree, मैंने अभी बोला था ना, मैंने आपको अभी बोला था ये इंक्लाइंड होता है, अर्थ की एक्सिस जो होता है ये इंक्लाइंड होता है, एक्चुअली ऐसे नहीं होता है, ऐसे नहीं होता है, ऐसे नहीं होगा, ये इंक्लाइंड है। अब कितना है आपको याद रखना 23 डिग्री 26 क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में कितने डिग्री पे है, आपको बोला 23 एंड इतना इंक्लिनेशन कितना, एक तो ये पॉइंट हो गया ना, दूसरा मैं इसको इंक्लिनेशन, अर्थ की इंक्लिनेशन एक्चुअली ये है, ये अर्थ की एक्सिस है, कितने इंक्लिनेशन पे आपको बोलना है, ये कितने इंक्लिनेशन पे कितना डिग्री बनाता है, आपको बोलना 23 डिग्री पे होता है। टाइम कोऑर्डिनेट जो होता है, टाइम कौन कौन से, एक होता है लैटिट्यूड, देखो एक होता है हमारे पास लैटिट्यूड्स, ये वाली चीजें जो मैं ड्रॉ कर, एक होता है लॉन्गिट्यूड्स, वही लॉन्गिट्यूड्स का मतलब ये वाले लॉन्गिट्यूड जो होते हैं, जो मैंने ये वाले लाइन्स ड्रॉ किए, ये हमें टाइम के बारे में बताता है। क्या बताता है, सपोज यहाँ पर अब लोकेशन ए है और यहाँ पर लोकेशन बी है, लोकेशन बी का टाइम क्या होगा as compare to location A, वो मैंने आपको बताया हुआ था पहले लेक्चर में। तो लॉन्गिट्यूड्स हमें टाइम बताते हैं और लैटिट्यूड्स हमें क्या बताता है, टेम्परेचर, क्योंकि आप क्या करते हो ऊपर ऊपर जितना जाते हो पोल्स की तरफ टेम्परेचर डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। उसके बाद इंटरनेशनल मेरिडियन जीरो डिग्री होता है, जिसको ग्रीनविच मीन लाइन बोलते हैं, लंदन के थ्रू पास होता है, ठीक है, याद रखना लंदन के थ्रू पास होता है, रॉयल <clears throat> ऑब्जर्वेटरी के थ्रू पास होता है, लंदन के थ्रू पास होता है। इसके पीछे भी रीजन लंदन के थ्रू पास क्यों होता है, ठीक है, क्यों ये डिवेट किया गया है दो जगह पर, पैसिफिक ओशन पे क्यों डिवेट किया गया है, क्योंकि नहीं तो एक्चुअली ये लाइन ऐसी होनी चाहिए, लेकिन पैसिफिक ओशन में क्या होता है इस तरीके से है कुछ, ठीक है, ये लाइन स्ट्रेट ऐसे होनी चाहिए था, लेकिन पैसिफिक ओशन में ऐसे नहीं है, ये ऐसे है, फिर ऐसे, फिर नीचे फिर से स्ट्रेट है इस तरीके से, ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर नीचे स्ट्रेट। यहाँ पर इसको डिविएशन देखने को मिल रहा है, ये पॉइंट आप थोड़ा सा ध्यान में रखो। उसके बाद इंटरनेशनल मेरिडियन मैंने आपको बोला इंटरनेशनल डेट लाइन 180 डिग्री ईस्ट वेस्ट है, याद रखो। यहाँ पर मैं एक ऐसे बनाता हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स माने जाते हैं एग्जाम के लिए, ठीक है। ये क्या होता है, जब यहाँ पर स्टार्ट होता है ये जीरो डिग्री भी होता है, ये होता है 180 डिग्री भी। यहाँ से स्टार्ट होता है, इसके <clears throat> इसके पास ईस्ट साइड पे भी जाने के लिए होता है 24 आवर्स और वेस्ट साइड के भी जाने, तो ये इसके पीछे से आ जाता है, ऐसे बैक साइड से आ जाता है। तो दैट मीन्स ये क्या होता है, जीरो से zero degree, zero to ninety degree east होता है और zero to ninety degree west होता है। अरे बात समझ, तो टोटल कितना हो गया, टोटल आपको याद रखना है zero degree one hundred eighty degree east west होता है, ठीक है। 90 डिग्री ईस्ट की तरफ, 90 डिग्री वेस्ट की तरफ। लेकिन ये तो फ्रंट साइड से ही हो गया, तो बैक साइड से तो हो गया ninety, one hundred eighty total, one hundred eighty हो गया टोटल। लेकिन जब आप बैक साइड से देखो, फिर आपने यहाँ से स्टार्ट किया, फिर से आप बैक साइड से वहां पर आ रहे हो। आपको कोई समझ आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? मैं बोल रहा हूँ ये अर्थ है, ये यहाँ पर है, ये जीरो डिग्री है। इस साइड जाओगे दो पार्ट में, इस साइड जाओगे तो 90 डिग्री हो गया, यहाँ तक, यहाँ, यहाँ से यहाँ तक आपने 90 डिग्रीज निकाली होगी, ठीक है। तो डेफिनेटली इसके लेफ्ट साइड में 90 डिग्रीज निकाली होगी, तो ये अर्थ का फ्रंट साइड ही होगा ना, क्योंकि अर्थ सर्कुलर है, एक ही, एक ही फेस होगा ना। तो इसका मतलब कितना हो गया टोटल, टोटल हो गया 90, यहाँ से सॉरी टोटल हो गया यहाँ से 180, यहाँ से 180, सॉरी यहाँ से 90, यहाँ से 90, तो फ्रंट वाला साइड क्या हो गया 180, तो एक हो गया 180। इसका मतलब यहाँ से आप आते हो और ईस्ट की तरफ जाते हो, तो हो गया 180। फिर से आप क्या करते हो, इस ईस्ट से क्या करते हो, आप बैक साइड से आते हो दूसरे साइड से, तो वो वो क्या बन गया, वो फिर से 180 बन गया। तो इसलिए इसको बोला जाता है ईस्ट बोलो 180 या वेस्ट बोलो 180, एक ही बात है। <clears throat> ट्रॉपिक ऑफ कैंसर सबको पता है, 23 and half degree north side, Capricorn भी पता है 23 and half degree south side. Arctic circle याद रखना नॉर्थ साइड, मतलब ये नॉर्दर्न पोल पे है, ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। जब आर्टिक सर्कल लिखा होगा आपको बोलना है, ऐसे मैं बनाता हूं इसको, आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से। ये हो गया इक्वेटर जीरो डिग्री, यहाँ पर आ जाओगे इसको लिखोगे 23 and half degree north, यहाँ पर आ जाओगे यहाँ पर लिखोगे 23 and half degree south, यहाँ पर आ जाओगे तो यहाँ पर 66 and half degree north, यहाँ पर आ जाओगे तो 66 and half degree south, ठीक है। बस यही आपको याद रखना है। आई होप यहाँ तक आपको ये बात समझ आई होगी। ये मैंने आपका कंप्लीट किया हुआ है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह कल जो है हमारा मेन टारगेट जो रहेगा दैट इज रिवर सिस्टम। मैं यही बोलूँगा आपको, आपका फिजियोग्राफी फुल फ्लेजेड तरीके से मैंने कवर किया है। एक काम करो आप, आप अब क्या करो, एमसीक्यू लगा लो जितना पॉसिबल है, क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिलेगा कि मैं एमसीक्यू लेकर आऊँगा, बट स्टिल पहले मैं कुछ कंप्लीट करूँ अच्छे से और, और कुछ चीज़ें मैं एमसीक्यू लेकर आऊँगा, नहीं तो वो लेक्चर चला जाएगा एमसीक्यू में। यहाँ से आप एमसीक्यू वैसे भी लगा रहे हो, ठीक है। <clears throat> लेकिन एमसीक्यू मैं लाऊंगा, ये पता नहीं कब लाऊंगा। कल मैं रिवर सिस्टम लेकर आऊंगा। कल अगर पढ़ना भी आपको रिवर सिस्टम पढ़ो थोड़ा सा, सो दैट कल जब मैं पढ़ाऊंगा आपको रिवाइज हो जाएगा। आई होप ये लेक्चर आपको समझ आएगा। Thank you so much for watching me. मेरा गला भी थोड़ा सा ड्राई हो गया अब, ठीक है। चलो हम कल इंशाल्लाह बाकी करते हैं। Thank you so much. और हाँ, कमेंट सेक्शन में आप मेंशन करो कि आपको ये सेशन कैसा लगा, अपना कमेंट वहाँ पर मेंशन करो और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करो इसको। Thank you so much for watching me.